नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आप ही के अपने चैनल Money Guruji पर। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ecs t10 के नेक्स्ट मुकाबले के बारे में, जो कि काफ़ी शानदार मुकाबला खेला जाने वाला है यूनाइटेड वर्सेस डी विकिंग्स के बीच में। फ्रेंड्स, ये जो मुकाबला खेला जाने वाला है वो होने वाला है 15 जून यानी कि आज शाम को 4 बजे से जीबी ओवल के ग्राउंड पर यह मुकाबला खेला जाएगा। उससे पहले फ्रेंड्स एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो हमें टेलीग्राम पर जरूर से फॉलो कर लीजिएगा। टेलीग्राम की लिंक आपको मिलेगी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। ध्यान रखना टेलीग्राम Money Guruji के नाम से है। 35,800 यूजर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, तो आप भी जुड़ जाइएगा फाइनल अपडेट के लिए, मेन टीम के लिए, बैकअप टीम के लिए। और अक्सर यहाँ पर चलती रहती है फ्री एंट्री, फ्री में खेलकर भी आप बहुत अच्छा विन कर सकते हो। ध्यान ये रखना है टेलीग्राम ओनली लिंक से ज्वाइन करना है, जो कि मैंने दी है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात कर लेते हैं पीछे रिपोर्ट के बारे में, जो कि हम जानेंगे स्टेट्स को देखकर। तो आप देखोगे अभी तक यहाँ पर जो मुकाबले खेले गए हैं t10 के वो 8 मुकाबले हुए हैं, उसमें से 5 मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते, 3 मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते। 90 रन यहाँ का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है, जो कि क्लियरली दर्शा रहा है एक अच्छा बैलेंस विकेट है, एक बल्लेबाजी अनुकूल विकेट हम कह सकते हैं। थोड़ा सा ज़्यादा एडवांटेज मिलता है वो मिलता है बल्लेबाजों को। हाईएस्ट यहाँ पर 140 का बना है, लोवेस्ट यहाँ पर 46 रन का बना है। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो डी विकिंग्स की जो टीम है इन्होंने अपने पिछले 5 मुकाबलों में से पांचों के पांचों मुकाबले हारे हैं। वहीं पर यूनाइटेड की टीम ने अपने पिछले 5 मुकाबलों में से 3 मुकाबले जीते हैं। तो कहीं ना कहीं पलड़ा भारी नजर आता है यूनाइटेड टीम का। फिर हम बात कर लेते हैं यहाँ से दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग 11 के बारे में। तो आप देखोगे डी विकिंग्स की टीम से हम बात करें रकीबुल, शाद, अकीब के शानी। हालांकि फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान रखना ये जो मुकाबले हैं t10 के मुकाबले हैं, फुल्ली रिस्की मुकाबले होते हैं, इनका कोई भी बल्लेबाजी क्रम नहीं होता, इनका कोई भी गेंदबाजी क्रम नहीं होता, कोई भी कभी भी बल्लेबाजी करने आ सकता है। फिर हम बात करें ताहिर, ताहिर हफीज़। आप फ्रेंड ध्यान ये रखना है कभी कभी सानी भी ओपनिंग करते हैं, कभी ताहिर भी ओपनिंग करते हैं। फिर मोहम्मद हसनैन, उनका उसार गोरी, हसन नज़ीर, सुलेमान मोहम्मद, फेरिस इकबाल और काशिफ मोहम्मद। तो कुछ इस प्रकार रह सकती है डी विकिंग्स की पॉसिबल प्लेइंग 11। अगर लास्ट मैच की इनकी गेंदबाजी की बात करूं तो रकीबुल ने 2 ओवर में 10 रन देकर 2 विकेट लिए थे, उस्मान गोरी ने 2 ओवर में 17 रन देकर 1 विकेट लिया था, फेरिस ने 2 ओवर में 13 रन देकर 1 विकेट लिया था, मोहम्मद हसनैन ने 8 गेंद पर 20 रन दिए थे और 1 विकेट लिया था। वहीं पर शाद अकीब को कोई भी विकेट नहीं मिला था। यूनाइटेड टीम से अगर मैं बात करूं तो यूनाइटेड टीम से आप देखोगे विनोद रविंद्रन, फिर है यहाँ पर टी वर्मा, अनिल पठानी, अश-, अशरीत, अमित पा-, परिहार, जैक मुर्रेल, अजीत, आई कोकीहिल, फिर जयंत, फ्रांसिस फेरल और सौरभ मेहता। तो कुछ इस प्रकार देखने को मिल सकती है दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग 11। लास्ट मैच की अगर इनकी गेंदबाजी की बात करूं तो फ्रांसिस ने 2 ओवर में 21 रन देकर 3 विकेट लिए थे, जयंत ने 2 ओवर में 16 रन देकर 3 विकेट लिए थे, अश्रित ने 2 ओवर में 14 रन देकर 1 विकेट लिया था, कोकी हिल ने 2 ओवर में 13 रन देकर 1 विकेट लिया था, वहीं पर अमित को कोई भी विकेट नहीं मिला था। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं क्या रहेगी मेरी टीम।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात कर ले विकेट कीपर सेक्शन में, तो आप देखोगे मैंने वी रविंद्रन को लिया जो कि टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज ओपनिंग भी कर सकते हैं। आप चाहे तो कोके हिल को ले सकते हो, ये कभी भी गेंदबाजी कर सकते हैं, विकेट कीपर सेक्शन में दे रखा है लेकिन गेंदबाजी भी ये कर सकते हैं। एस अकीब टॉप ऑर्डर पर बल्लेबाजी करते हुए आपको नजर आ सकते हैं। ऑप्शन बहुत सारे हैं, टी वर्मा भी है, काशिफ भी है, लेकिन सबसे बेटर ऑप्शन नजर आ रहा है मुझे वो आ रहा है यहाँ पर रविंद्रन का या फिर कोके हिल का। आप चाहे तो कोके हिल को भी ट्राई कर सकते हैं Grand league में। बात कर ले बल्लेबाजी सेक्शन की, तो यहाँ पर मैंने एच अहमद को लिया है, वहीं पर मैंने लिया है दारापुरी रेड्डी को मैंने अपनी टीम में ट्राई किया और वहीं पर जे मुरेल को लिया। तो तीनों ही अच्छे प्लेयर मैंने लिए। फिर यहाँ पर आपके पास जो ऑप्शन बचता है वो बचता है एच नज़ीर है, पाथानी के ऑप्शन बहुत सारे चेंजेस होते रहते हैं, तीनों ही बेस्ट ऑप्शन मैंने यहाँ पर अपनी टीम में पिक कर लिए। तीन ऑलराउंडर में लेकर चलूँगा, उसमें मैंने लिया आर रिफत को मैंने अपनी टीम में लिया है, अमित परिहार मेरी टीम में आ गए और मैंने यहाँ से लिया है के सानी को। के सानी की जगह आप गेंदबाज यहाँ पर बढ़ा सकते हो, ये टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं, साथ ही साथ एक और गेंदबाजी भी ये कर सकते हैं, हालांकि गेंदबाजी करना इनका फिक्स नहीं है। तो पहला केन सानी को मैंने लिया है, परिहार को मैंने लिया है और आर रिफत को मैंने अपनी टीम में जगह दी है। चार गेंदबाज में लेकर चलूँगा, एफ इकबाल मेरी टीम में आ जाते हैं, उस्मान गोरी को मैंने लिया है, एफ फेरल मेरी टीम में आ जाते हैं और जयंत मेरी टीम में आ जाते हैं। चेंजेस अगर आप करना चाहें तो यहाँ पर जो एक अच्छा ऑप्शन है वो है एस मोहम्मद का। जैसा कि मैंने सा-, सानी का जो ऑप्शन बताया उनकी जगह आप एस मोहम्मद को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। सजेस्ट यही करूँगा आपको गेंदबाजों को ज़्यादा से ज़्यादा रोटेट कीजिएगा Grand league और मिनी ग्रैंड लीग्स में। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं क्या रहेगी मेरी टीम, टीम का प्रीव्यू। उससे पहले फ्रेंड्स फिर से याद दिला दो, आप जो हमारा वीडियो देख रहे हो हमारे बैकअप चैनल पर देख रहे हो, लेकिन हमारा जो ऑफिशियल चैनल है वो Money Guruji के नाम से, टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है। ध्यान ये रखना है टेलीग्राम पर हमें हमारे साथ 35,800 यूजर जुड़ चुके हैं, इसी टेलीग्राम को जाकर आपको फॉलो करना है। देख लेते हैं टीम का प्रीव्यू। तो दोस्तों मेरी जो टीम रहेगी कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। Ravindran, J Murel, Darapureddy, H Ahmed, A Parihar, R Rifat, K Saini, Farrell, Usman Ghori, F Iqbal और जयंत। हालांकि कोई भी चेंजेस करूंगा, हो सकता है कोई प्लेयर खेले या ना खेले, इन मैचों में चेंजेस होते रहते हैं, रोजाना चेंजेस होते हैं। तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, टेलीग्राम से जुड़ जाइए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। Thank you very much.